नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava और Mudde ki Baat कार्यक्रम में आज हम बात करने वाले हैं निर्जलीकरण के बारे में, dehydration. Dehydration एक बहुत बड़ी समस्या है जो सभी लोगों को होती है। उसके बाद आप लोग सभी लोगों ने ORS तो लिया ही होगा, लेकिन इन सारी चीज़ों को लेते समय आपको कभी याद आया कि इनको किसने खोजा? तो आज हम उसी व्यक्ति की बात करने वाले हैं, Dr Dilip Mahalanabis, जिन्होंने हमें ORS दिया है, oral rehydration solution. हम इस ORS को लेते हैं और हमारे शरीर से कभी भी इलेक्ट्रोलाइट लॉस हुआ, हमें वॉमिटिंग हो गई या फिर बहुत ज़्यादा डायरिया जैसी कंडीशन हुई, तो बहुत जल्दी हमारा शरीर रिकवर कर लेता है। तो इस चीज़ का क्रेडिट जो है इन व्यक्ति को जाता है। हाल ही में बताया गया है 16 अक्टूबर के दिन इनकी मृत्यु हो गई और ये सतासी वर्ष के थे। ये फेफड़ों के संक्रमण से प्रभावित थे। इनको पोलिन पुरस्कार भी दिया गया था, जिसको नोबेल के ही समकक्ष माना जाता है। तो आज हम उसी व्यक्ति के बारे में बात करने वाले हैं। इनका नाम है Dr Dilip Mahalanabis और इन्होंने जो है बहुत बड़ी क्रांति लाई चिकित्सा के क्षेत्र में। मतलब बच्चों का जो मृत्यु दर था वो काफ़ी ज़्यादा होता था इन सारी समस्याओं से, कोलेरा से, दस्त से, हैजा से। तो उसके लिए इन्होंने एक बहुत बड़ा रामबाण इलाज जो दिया, जिसको ORS कहा जाता है, उसके बारे में समझेंगे। तो ये जो है ORS से जो है इन्होंने लाखों जिंदगियां बचाई हैं। तो ये जो व्यक्ति हैं, ये मतलब हमने इतनी सारी चीज़ें प्रयोग तो करी हुई हैं, लेकिन नाम कभी नहीं सुना था। तो ये बंगाल के रहने वाले थे और 1971 का जो इंडिया और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था जिसमें बांग्लादेश बना, उस समय इन्होंने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। शरणार्थियों के लिए ये जो है एक तरीके से भगवान बनकर उभरे उस जगह पे। तो आज उसी के बारे में बात करेंगे। इनके बारे में अगर हम बात करें तो बहुत ही जो है बहुत सारे ऐसी जगहों पे ये डब्ल्यू एच ओ के भी सदस्य रहे और इनको एक पुरस्कार दिया गया था जिसको कहा जाता है पोलिन पुरस्कार। इनकी जो खोज है उसमें ORS का बहुत बड़ा रोल है। ORS जिसको कहा जाता है oral rehydration solution. तो ये जो चीज थी ये चर्चाओं में कब आई थी? अगर हम बात करें 1971 में एक युद्ध हुआ, जो इंडो पाक युद्ध था, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण युद्ध बताया जाता है भारत के इतिहास के अंतर्गत। इस समय हमारी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, जनरल मानिक शॉ जो थे हमारे आर्मी के चीफ हुआ करते थे। उस समय ये युद्ध हुआ और उस समय पाकिस्तान के दो भाग हुआ करते थे, एक पश्चिमी पाकिस्तान और एक पूर्वी पाकिस्तान। इस पूर्वी पाकिस्तान को भारत ने आज़ाद करा दिया था और ये फिर बाद में चलकर बांग्लादेश बना। तो उस समय जो बताया जाता था, जो बांग्लादेश, जो आज वर्तमान का बांग्लादेश है या पूर्वी पाकिस्तान है, वो उनके जो शरणार्थी थे जब भारत आ रहे थे तो उनको जिन रिलीफ कैंप्स में रखा गया था तो वहाँ बहुत सारी बीमारियाँ हो गई थी लोगों को। लगभग बताया जाता था कि वहाँ पर अगर 100 लोग किसी कैंप में हैं तो उनकी 20 से 30 लोगों की मृत्यु जो है वो इन आम बीमारियों से हो जाती थी। निर्जलीकरण, dehydration के कारण किसी को कोलेरा हो गया, किसी को हैजा हो गया, किसी को डायरिया हो गया, इनसे जो है उनकी मृत्यु हो जा रही थी। तो उस समय जो है ये भी एक शिविर में हुआ करते थे और उस शिविर के अंतर्गत इन्होंने जब देखा कि हमारे पास जो है हेल्थ एक्सपर्ट्स तो है नहीं, जैसे आप कभी भी डॉक्टर के पास जाएंगे तो कई बार डॉक्टर आपको बॉटल चढ़ाता है, तो बॉटल चढ़ाने के लिए क्या होता है, बेसिकली आईवी का इस्तेमाल किया जाता है। आईवी इंट्रावेनस जो होता है थेरेपी, उसकी बात कर रहे हैं, उसमें वो आपके हैंड्स में जो वीन्स होती हैं, आपकी शिराएं होती हैं, उनमें जो है सलाइन को इंसर्ट किया जाता है। तो इतने इतने बड़े शिविर में इतने सारे लाखों लोग जो है शरणार्थियों के तौर पे भारत आ रहे थे और उनमें इतना मृत्यु दर था, तो इन्होंने देखा कि भाई इस तरीके से तो पूर्ति नहीं हो पाएगी, तो इन्होंने वहां पे बड़े-बड़े ड्रम लिए, उन ड्रमों के अंदर पानी के अंदर ग्लूकोज, नमक, शक्कर का घोल बना के लोगों को देना चालू किया और उससे जो है बताया जाता है कि जो 20 से 30% मृत्यु दर था वो खत्म होकर नीचे आकर 2 से 3% तक इन्होंने ला दिया था। इसकी सराहना इनको बहुत सारी जगह मिली। बाद में चलकर इस solution को जो है प्रमाणित भी कर दिया गया कि भाई किसी को इंजेक्शन नहीं दिया जा सकता, तो सीधे-सीधे ओरल मेडिसिन दी जा सकती है। तो इसके लिए जो है इनको काफ़ी क्रेडिट दिया जाता है। तो मैंने जैसा बताया ये 1971 का जो बांग्लादेश के साथ, जो बांग्लादेश को आज़ाद कराने वाला जो युद्ध हुआ, जिसमें बांग्लादेश की तरफ से मुक्ति वाहिनी ने लड़ा था, हमारी तरफ से हमारी आर्मी और एयरफोर्स ने भी बहुत बड़ा साथ दिया था, उस चीज़ में कहा गया। तो इन्होंने जो ये चीज़ की थी इसी में कि शुद्ध पानी में बड़े-बड़े ड्रम्स के अंदर इन्होंने सॉल्ट और आपका शुगर का solution मिलाकर जो है लोगों को पिलाना चालू किया ओरल वे में, मतलब मौखिक तौर पे। आज आपको मेडिसिन्स या वैक्सीन्स होती हैं तो दो तरह की मेडिसिन्स होती हैं, आप या तो आईआरवी लेते हैं या फिर ओरल लेते हैं। जैसे पल्स पोलियो अभियान में कई बच्चों को जो है मुंह में ड्रॉप्स पिलाए जाते हैं, तो वो ओरल मेडिसिन है। कई वैक्सीन, जैसे आपने कोविड की भी वैक्सीन लगवाई होगी, तो वो जो है इस तरह की वैक्सीन है जो कि आईवी टाइप की होती है, आपके वेन्स में लगाई जाती है, इंट्रावेनस कहा जाता है जिसको। तो उस समय इस स्थिति से जो है इन्होंने उभारा था और ORS फिर जो है काफ़ी प्रचलित हुआ, WHO ने भी इसको प्रमाणित किया। तो आज भी जो है हमारे भारत में 29 जुलाई को जो है हम ORS डे मनाते हैं। इनके बारे में अगर हम बात करें तो थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं Dr Dilip Mahalanabis के बारे में। तो इनके बारे में बताया जाता है, मैंने आपको जैसा बताया कि 1971 के बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के दौरान Dr Mahalanabis शरणार्थी शिविरों में काम कर रहे थे जब वे ORS लेकर आए। तो जब इनके पास इतने ट्रेंड वर्कर्स नहीं थे जो इंजेक्शन से लोगों को सलाइन चढ़ा पाएँ, तो उस समय इन्होंने एक बहुत जो है एक बोला जाए इंस्टेंट solution दिया और जो कि काफ़ी प्रभावी रहा। इसके बाद अगर हम बात करें 1975 से उन्नीस तक Dr Mahalanabis ने अफगानिस्तान, मिस्र और यमन में WHO के लिए हैजा नियंत्रण में भी काम किया। तो बहुत सारे प्रोग्राम्स में ये WHO के साथ जुड़े रहे और 12 नवंबर 1934 को बताया जाता है पश्चिम बंगाल में इनका जन्म हुआ था, मृत्यु भी बंगाल में ही हुई है। और महालनोबिस ने Kolkata और लंदन में अध्ययन किया और 1960 के दशक में Kolkata में जो Johns Hopkins University International Centre for medical research and training में शामिल हुए, जहां उन्हें oral rehydration therapy में शोध किया कि oral rehydration कैसे दिया जा सकता है। इस पर पूरा का पूरा इन्होंने रिसर्च की थी, बाद में ये चीज़ प्रमाणित भी हुई। इसके अलावा अगर हम बात करें जो The Lancet है, ये बहुत ही फेमस जर्नल है जो मेडिसिन से रिलेटेड कई तरह की इंफॉर्मेशन देता है। उस उन, उनके कथन के अनुसार इनको कहा गया कि ये 20वीं सदी की सबसे महत्वपूर्ण चिकित्सा खोज है। जैसे आज कई ऐसी चीज़ें हम जो प्रयोग करते हैं, लेकिन जब ये नहीं थी तो ये बहुत बड़ा एक तरीके का मुश्किल वाली घटना हुआ करती थी। जैसे बताया जाता है पहले एसिडिटी से भी लोगों की मौत हो जाती थी, लेकिन आज आपके पास एसिडिटी के लिए मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, इनो जैसी चीज़ें हैं। तो वैसे ही ORS भी एक बहुत बड़ा एक जो है एक डेवलपमेंट था, खोज था, जिसने 20वीं शताब्दी के अंदर कई महत्वपूर्ण चीज़ें जो हैं कई लोगों की जान बचाई है। इसके अलावा अगर हम बात करें इन्हीं के बारे में तो 2002 में डॉक्टर नाथालेंस एफ पियर्स के साथ Dr Dilip Mahalanabis को कोलंबिया विश्वविद्यालय में बाल चिकित्सा में, जो पेडियाट्रिक्स कहा जाता है, नोबल के समकक्ष इनको कौन सा पुरस्कार दिया गया था? पोलिन पुरस्कार दिया गया था। इसके बारे में भी मैंने शुरू में बताया था। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है जिनको पोलिन अवार्ड दिया गया था। भारत में इनको इतना ज़्यादा नहीं पूछा गया, आज भी कई लोग नाम इनका नहीं जानते हैं, लेकिन जो है कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने इनको सम्मानित किया था इनकी खोज के ऊपर। डब्ल्यू एच ओ में एक बहुत ही सम्मानित तौर पर जाने जाते हैं। तो ये जो एक तरीके का, इसी चीज़ को आईवी कहा जाता है, इंट्रावेनस थेरेपी जो होती है, आईवी जो भी आपको हाथ में इंजेक्शंस के तौर पे या निडल्स के तौर पे किया जाता है, इसको आईवी कहा जाता है। तो इसी का एक तरीके से ऑल्टरनेटिव है ओरल मेडिसिन्स, सीधे मुख में दे दो। आजकल एक और चीज़ आ गई है नेसल, जैसे कोविड के लिए नेसल्स वैक्सीन्स भी आ रही है कि वो सिर्फ नोज़ में आपको दे दिया जाएगा और उससे रिलीफ हो जाएगा। इसके अलावा इन इन्होंने जो है ये ओरल मेडिसिन्स को डेवलप किया और अब जो डब्ल्यू एच ओ ने भी इन्हीं के आधार पर इसको प्रमाणित किया हुआ है। तो अभी जो आप जो भी oral rehydration solution लेते हैं उसके अंदर एन ए सी एल होता है, मतलब आपका सॉल्ट होता है, जो कॉमन सॉल्ट आपका टेबल सॉल्ट होता है वो होता है। इसके अलावा पोटेशियम क्लोराइड होता है, के सी एल होता है। इसके अलावा ट्राई सोडियम सिट्रेट का उपयोग किया जाता है, ग्लूकोज को मिलाया जाता है और इसमें जो है ये solution को बनाया जाता है कि जैसे 21 ग्राम सैशे है तो ये 1000 एम एल के लिए क्रिएट किया जाता है। तो इसमें सोडियम, पोटेशियम, क्लोरिन, सिट्रेट और ग्लूकोज होता है। तो C six H twelve O six भी होता है। सिट्रेट की बात करें, क्लोरिन की बात करें, तो ये सारे इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। इन्हीं के लॉस होने से हमारी बॉडी में dehydration हो जाता है, पानी का अवशोषण नहीं कर पाती बॉडी, तो इन चीज़ों को देने के बाद हमारी बॉडी अवशोषित करने पाती है। तो एक छोटी सी चीज़ थी, लेकिन एक बहुत बड़ा जो है चेंज इन्होंने सोसाइटी में ला कर दिया। इसके साथ ही साथ हर साल जो है 29 जुलाई को ORS डे भी मनाया जाता है। तो ORS के लिए जो जाना जाता है वो Dr Dilip Mahalanabis को जाना जाता है। मैंने बताया अभी 87 इयर्स की एज में इनकी कलकत्ता में मृत्यु हुई है और बहुत सारी चीज़ें इन्होंने डेवलपमेंट किया जो कि पीडियाट्रिक फील्ड में था, मतलब बच्चों की हेल्थ से रिलेटेड भी बहुत सारे काम किए। वो ORS तो सभी घरों में कहीं ना कहीं हमने यूज़ किया ही होगा। इसके अलावा कोई डाउट्स होंगे तो आप इन सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड करेंगे और भी कोई तरह के इश्यूज होंगे तो मुझे ज़रूर बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.